नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो के साथ में आज मैं आप लोगों के सामने और आया हूं। ये वीडियो है जो हमारा एक्शन कैमरा है cason का, ये आप देख रहे हैं। इसमें हमारे जो लेंस है, लेंस में एक डस्ट आ चुका है और हमें जब वीडियो बनाते हैं इससे तो हमको बहुत प्रॉब्लम होती है। इस वीडियो में हम इसको खोल के खोलने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे ये जो लेंस है, ये कांच जो है क्या इसमें अटैच है या कैमरे में अटैच है। अगर इसमें अटैच होगा बॉडी में तो हम इसको शायद निकाल सकेंगे, रिमूव कर सकेंगे। ये जो पॉइंट छोटा से हमको वीडियो में दिख रहा है, तो हम ये वीडियो में आप लोगों को बताने की कोशिश करें हैं। ये वीडियो से आपको देखने से ये बेनिफिट होगा कि अगर कोई या फिर हमें सर्विस सेंटर भेजना पड़ेगा तो इस वीडियो में आप लोगों को यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और ऐसे ही वीडियो आप लोगों को इस चैनल पर देखना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और दोस्तों को भी शेयर करेंगे। अगर आप नहीं भी आपके लिए वीडियो है, अगर जिनके पास में ये कैमरा है एक्शन कैमरा, तो आप उनको शेयर करने की कोशिश करेंगे। ये कोई पेड वर्जन नहीं है और ये कैमरा हमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, अगर आप कमेंट करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि मैंने ये लिया हूँ तो मुझे इससे फ़ायदा हुआ है कि नुकसान हुआ है, तो मैं इस आप कमेंट करेंगे तो मैं वीडियो इसका बनाऊंगा और आप लोगों को भी अच्छी जानकारी दूंगा इस वीडियो से कि आपको ये कैमरा लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो आप कमेंट करिएगा। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए हम आपको वीडियो की ओर लेके चलते हैं। तो
दोस्तों ये वीडियो पर हम आ चुके हैं। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर सलकर हमने बना दिए हैं, जहाँ हमको थोड़ा सा इफेक्ट नज़र आ रहा है, हल्का सा धुंधलापन। बहुत यानी तीन चार महीने हो चुके हमने इस पे ध्यान नहीं दिए, फिर अचानक हमारा ध्यान गया है। हम दिखाते हैं आपको कि कैमरे के लेंस में कहाँ हमको दिक्कत हुई है। ये देखिए, ये कैमरे में आपको दिखाई दे रहा होगा, ये हल्का सा यानी यहाँ पर कुछ डस्ट आ चुका है। ये देखो कैमरे के अंदर है। अब इसको हम खोलने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि हमसे हो भी पाता है कि नहीं। अब अभी तक के हमने इसको खोले नहीं हैं और इसके अंदर कहाँ से ये एक कुछ हमको पॉइंट दिखाई दे रहा है यहाँ पर, जो कि बहुत गौर से वीडियो को देखने पे हमको पता चलता है कि थोड़ा सा वहाँ ब्लर टाइप का आ जाता है। तो हम इस वीडियो में इसको अभी खोलने की कोशिश करेंगे और देखते हैं हमसे हो पाता है कि नहीं, नहीं तो फिर इसको सर्विस सेंटर में भेजेंगे। अब प्यार से अगर ये खुल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, यहीं के यहीं हो जाए, और नहीं तो फिर हमें सर्विस सेंटर भेजना पड़ेगा। तो इसको हम इसकी जो पन्नी हमने लेमिनेशन करके रखे थे उसको निकाल लेते हैं, फिर देखते हैं इसको खोलने का तरीका। आप लोग इसको अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग खुद से खोल सकते हैं कि नहीं और इसे रिपेयरिंग कर सकते हैं कि नहीं, तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। इस वीडियो में बताने की कोशिश, अगर हमारे पास में कोई औजार यानी इसको खोलने के लिए नहीं है तो क्या हम इसको खोल पाते हैं कि नहीं। अब ये एक समस्या है, तो अभी हम विचार कर रहे हैं क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम दिखाने की कोशिश करें। ये देखिए लेमिनेशन लगाए थे हमने, तो इसको फटाक से खोल लेते हैं और फिर कोशिश करते हैं इसको खोलने की और देखते हैं अगर वो खुल जाता है ऐसा लग रहा है हमको अभी कि लेंस जो ऊपर का उनका कांच है कैमरे का, तो उससे हम साफ़ कर लेंगे। तो वही सोच के हमने खोले थे कि अगर खुल जाता है तो अच्छा है, मगर खुलने के बाद भी एक समस्या आ गई सबसे बड़ी। तो इस वीडियो में आप देखिए वो समस्या क्या है, वही मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश किया हूँ। अब इसको खोलते हैं, इसका सामने का कवर बहुत प्यार से कि एक खरोच भी नहीं आना चाहिए, इसलिए आराम से, और टूटना भी नहीं चाहिए क्योंकि ये प्लास्टिक हल्का है। ये देखिए हमने उसका कवर सामने का ओपन कर लिए हैं और वो आपको लेंस दिखाई दे रहा है, जो कि हम ये सोच रहे थे कि कवर में उसका जो कांच लगा होगा, जो कि हम बाहर से खोल के उसको साफ़ कर लेंगे, मगर इसको हम घुमाने की भी कोशिश करें, ये अपना जो कैमरे का पीसीबी है उससे अटैच है पूरा, हमने अंदर तक देखे अच्छे से और आप लोगों को भी दिखाने की हम कोशिश कर रहे हैं कि देखिए ये घुमा के भी थोड़ा हल्का से देखे कि अगर निकल जाए तो कांच उसका, तो नहीं हो पाया। तो अब हम इसको कवर लगा देते हैं क्योंकि ज़्यादा छेड़छाड़ चालू कैमरा है और बाकी उतना तो प्रॉब्लम नहीं देता है। तब भी हम सोचे कि भाई अगर कांच वो कवर में लगा होगा अलग से एक्स्ट्रा तो हम उसको साफ़ कर लेंगे। अब जिस तरह से उसको खोले थे उस तरह से उसको फिट करते।
दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है जो मैंने आपको इसमें कैमरा खोलने की कोशिश किया हूँ और बताने की आपको कोशिश किया हूँ, तो शायद ही आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो आप कमेंट कर दीजिए। अब हम आपको मिलते हैं और एक नए वीडियो में। बहुत बहुत आपका Skpn Digital channel पर धन्यवाद।